Welcome to Magic Smart Homes, आज हम cover करेंगे Magic SuperCam Series में Wi-Fi range So हम सारे की सारे camera cover करेंगे, तो हम indoor और outdoor को detail में देखेंगे But SuperCam Series है क्या? कि इसमें हमने innovation की है, we have put two cameras in a single camera मतलब two in one है, दो camera काम एक camera करेगा, बहुत ही high resolution होता है तो अगर आपको खरीदना है केवल एक camera, और आप cover करना चाहते हैं सब कुछ और आप चाहते हैं एक premium quality, तो आपको लेना है SuperCam 4G range हम अलरड़ी इस channel पर cover कर चुके हैं, आज cover करेंगे Wi-Fi range Wi-Fi range में बहुत सारे cameras हैं, जिसे कि indoor camera है, एक bulb camera है, जो यहां मैंने नहीं रखा है एक outdoor camera है, black and white दोनों में हैं, और एक यह जो बड़े कानो वाला आपको देख रहा है, यह siren camera है बहुत अच्छा output siren quality होती है इसकी, तो एक indoor और outdoor पर चलिए हम डिटेल में cover करते हैं, हम दिखाते हैं कि इसमें क्या quality है, क्या खास बात है हमारे SuperCam series में, और अगर आप 4G sim वाले camera देखना चाहते हैं, तो you can refer to another video, so let's jump into the video and cover these cameras तो यह रहे हमारे दोनों cameras, Magic SuperCam, Wi-Fi cameras, पिछली वीडियो में हमने cover किये थे, जो थे 4G cameras, इस वीडियो में cover करने वाला हूँ, दोनों Wi-Fi cameras है, indoor and outdoor, जिसने भी पिछली वीडियो नहीं दिखी है, उपर आई बिटन पर click करके वहाँ पर जा सकता है, या फिर description में लिंक है, व यह waterproof नहीं है, आप इसे outdoor में यूज नहीं कर सकते हो, then storage इनकी सेम ही है, 128GB memory card support करता है एक camera, दोनों camera 108GB memory card support करते है, बट जो हमारा Wi-Fi camera है, वो जो outdoor camera है, यह हमारा waterproof है, इसे आप indoor and outdoor दोनों areas में यूज कर सकते हो, तो दोनों camera के मैं आज features बताने वाला हूँ, अधिक तर सार feature आपको बता दू, dual screen का feature सबसे पहले मिलेगा आपको, आपने जितने भी Wi-Fi cameras देखे होंगे, उनके अंदर एक ही camera होता है, बट इनके अंदर आपको dual screen देखने के मिलेंगी, dual cameras देखने को मिलेंगी, उपर जो camera है, उपर वाला वो bullet type है, वो rotate नहीं होता, बट जो नीचे व इनके अंदर मिलेगा, और तेन 5 MPs की video quality है, इन दोनों camera की 5 MP video quality है, auto patrolling इनके अंदर मिलेगा, आपको, आपको खाली बस preset positions इसके अंदर, इनके अंदर set करनी है, 6 preset positions होती है, तो वो इनके अंदर set करनी है, और आपको खुछ, रोटेट करने की जुरुद नहीं होगी, उन जो second जो इसका feature है, वो है AI human detection का, आपने other wifi cameras देखे होंगे, जो अगर animal भी आया है, उनके सामने तो उनको भी detect करने लगता है, और alarm siren करेट करता है, बट यह खाली, human human को detect करेगा, other animals वगरा को detect नहीं करेगा, और कुछ भी activity जैसे इन दोनों camera के सामने होंगी, आपको साथ क alarm siren के rate करेगा, जिससे आपको पता लग जाएगा, कि आपके घर के अंदर कुछ भी activity हो रही है, और आप alert हो जाएगे, third feature जो इसके अंदर मिलेगा, इन दोनों camera के अंदर night vision है, intelligent night modes and anti flicker, तो आपने other cameras देखे होंगे, जो recording करते वक्त fade हो जाते है, उनकी screen blur हो जाती है, इन इन दोनों camera के अंदर आपको anti flicker मिल जाएगा, अगर उसे हो क्या करता है, कि night में भी आपको clear से clear video provide करता है, then LED से मिल जाएगे इनके अंदर, आप infrared night vision भी है, इनके अंदर और colored night vision है, तो दोनों modes में आप video record कर सकते हैं, then fourth feature जो है, इसका two way intergram का, इन दोनों camera के अंदर आप fast की जितनी भी recordings होंगी, वो आप सुन भी सकते है, playback option मिल जाएगा, इन camera के अंदर, दोनों camera जैसे मैंने बता है था कि 108GB memory card support करते हैं, तो आप video ये record करते हैंगे, camera और आप जो जितनी भी पुरानी videos है, memory card के अंदर देख सकते हैं, तो ये सारे features आपको इन दोनों camera के अंद तो जिसको भी वीडियो देखनी है, आई बटन पर क्लिक करके महाँ पर जा सकता है, या फिर description में लिंक है, वहाँ से देख सकते हैं, जैन किसी को भी ये दोनों camera का physical structure, जैन unboxing देखनी है, तो परानी videos पर चले जाए, same model है, और configuration देखनी है, उपर आई बटन पर क्लिक कर दि लिए, वहाँ से configure आप configuration देख सकते हो, तो कैसे लगी वीडियो, comment मजूर बते हैं, thanks